परिषद के मेरे साथी श्रीमान धर्मेंद्र प्रधान जी, ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह जी, ऊर्जा सचिव श्री अजय भल्ला जी, पेट्रोलियम सचिव श्री कपिल देव त्रिपाठी जी, ओएनजीसी के सीएमडी श्री डी के शराफ जी और उपस्थित सभी महानुभाव और दूर दूर वीडियो लिंक से जुड़े हुए भी ओएनजीसी के सभी साथी, आज एक साथ तीन पवित्र अवसरों की त्रिवेणी का संयोग बना है। आज नवरात्र का पांचवा दिन है और इस दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है। स्कंद माता को सौर मंडल की अधिष्ठात्री देवी माना जाता है। स्कंद माता के आशीर्वाद से नवरात्र के इन दिनों में देश की महिलाओं की सुरक्षा और उनकी जिंदगी से जुड़े एक बहुत महत्वपूर्ण योजना की आज शुरुआत हो रही है। आज ही श्रद्धेय पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जन्म जयंती है और आज ही देश को दीनदयाल ऊर्जा भवन भी मिल रहा है। पर्यावरण के अनुकूल और बिजली की कम खपत वाली इस ग्रिड बिल्डिंग का लोकार्पण करते हुए मुझे बहुत ही सुखद अनुभूति हो रही है। मुझे बताया गया है कि इस समय ओएनजीसी के हजारों कर्मचारी विशेष रूप से वीडियो लिंक के माध्यम से इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं। कि जब भवन मुझे मैंने देखा तो मेरे मन में विचार आया, काश अच्छा होता प्रधानमंत्री बनने के बजाय यहाँ आता। लेकिन खैर बहुत सी चीजें हैं जो मेरे नसीब में नहीं है। मैं आप सभी को इस भव्य भवन के लिए बधाई देता हूं और शुभकामनाएं देता हूं। आज एक तरह से देखें तो यहां पर आध्यात्म, आस्था और आधुनिक तकनीक तीनों ही क्षेत्र ऊर्जा से जगमग रोशन है।
भाई और बहनों, पिछले वर्ष आज के ही दिन से दीनदयाल जी जन्मशती वर्ष के निमित्त हमने गरीब गरीब कल्याण वर्ष का आरंभ किया था। सरकार ने तय किया था कि एक साल तक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के जन्मशती वर्ष को गरीब कल्याण वर्ष के रूप में मनाएगी। आज वर्ष के तौर पर भले इसका समापन हो रहा है, लेकिन गरीब कल्याण इस सरकार की पहचान के साथ जुड़ा हुआ है। जनधन योजना से लेकर स्वच्छ भारत अभियान तक, उज्ज्वला से लेकर मुद्रा तक, स्टार्टअप से लेकर स्टैंड अप इंडिया तक, उजाला से लेकर उड़ान तक, आपको सिर्फ गरीब कल्याण ही नजर आएगा। किसने सोचा था कि कभी ऐसी भी सरकार आएगी जो 30 करोड़ गरीबों के लिए बैंक के खाते खुलवाएगी? किसने सोचा था कि कभी ऐसी सरकार आएगी जो एक रुपये महीने और दूसरा 90 प्रति पैसे प्रतिदिन के प्रीमियम भर से लगभग 15 करोड़ गरीबों का बीमा उपलब्ध कराएगी? किसने सोचा था कि कभी ऐसी सरकार आएगी जो बिना बैंक गारंटी, और ये छोटी बात नहीं है, बिना बैंक गारंटी 9 करोड़ खाता धारकों को साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा कर्ज देगी। किसने सोचा था कि कभी ऐसी सरकार आएगी जो इस बारे में सोचेगी कि महिलाओं को रसोई में धुएं से मुक्ति मिले? किसने सोचा था कि कभी ऐसी सरकार आएगी जो इस हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई जहाज उड़ सके, इस प्रकार की योजना बना सके? किसने सोचा था कि कभी ऐसी सरकार आएगी जो हृदय के ऑपरेशन के लिए स्टेंट की कीमतें कम कर देंगी, घुटने के इम्प्लांट की कीमतें भी कम करेगी और मध्यम वर्ग की पहुंच के भीतर ले आने का प्रयास सफलतापूर्वक करेगी। गरीब का सपना मेरी सरकार का सपना है और गरीब की मुश्किलें, उसकी रोजमर्रा की जिंदगी में आने वाली परेशानी कम करना मेरी सरकार का सबसे बड़ा दायित्व है। आज इसी कड़ी में देश के करोड़ों गरीब परिवारों से जुड़ी गरीब महिलाओं के से एक बहुत बड़ी, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही आवश्यक योजना की शुरुआत हो रही है। भाइयों और बहनों, इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, यानी सौभाग्य। साथियों, स्वतंत्रता के 70 वर्ष बाद भी हमारे देश में 4 करोड़ से ज्यादा घर ऐसे हैं जिसमें बिजली कनेक्शन नहीं है। भारत में कुल परिवार घर 25 करोड़ है, उसमें से 4 करोड़ यानी करीब करीब 20%। आप सोचिए, 4 करोड़ घरों में रहने वाले लोगों की जिंदगी कैसी होती होगी। वे 18वीं शताब्दी में गुजारा कर रहे हैं। आप कल्पना करिए कि आपकी जिंदगी से भी अभी बिजली चली जाए तो आपकी जिंदगी कैसी होगी। साथियों, सवा सौ साल से ज्यादा तक का समय बीत चुका है जब महान वैज्ञानिक थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था। दुनिया को अपना आविष्कार दिखाते हुए एडिसन ने कहा था, we will make electricity so cheap that only the rich will burn candles. यानी हम बिजली को इतना सस्ता बना देंगे कि सिर्फ अमीर ही मोमबत्तियाँ जलाया करेंगे। हम सभी के लिए ये दुखद है, अफसोसजनक है कि आज तक देश में 4 करोड़ परिवारों में बल्ब तो दूर बिजली तक नहीं पहुँच पाई है। उन घरों में आज भी मोमबत्तियाँ जल रही हैं, ढिबरी जल रही है, लालटेन जल रही है। उन करोड़ों गरीब परिवारों में आज भी शाम के बाद बच्चों को पढ़ने में दिक्कत होती है, पढ़ते भी हैं तो उसी लालटेन की रोशनी में। मैं जब छोटा था, मैंने भी ऐसे ही पढ़ाई की, तो हमारे जो बुजुर्ग लोग थे वो हमें समझाते थे कि आप ये मिट्टी के तेल से जलने वाली बत्ती से मत पढ़ा करो, तुम्हारी आँखें खराब हो जाएगी, सांस में सब जाएगा। तो मैंने कहा क्या करूँ? तो बोले कैस्टर ऑयल का जो उपयोग करके दिया जलाओ, उस दिए से पढ़ाई करो। तो हमने बचपन में कैस्टर ऑयल के दिए से प्रकाश करके जिंदगी को कुछ आगे बढ़ाने का प्रयास किया था। तब जाकर के मन में लगता है कि 4 करोड़ परिवारों का क्या होता होगा।
सुख सुविधाओं की बात छोड़िए, घर की महिलाओं को भी अंधेरे में खाना बनाना पड़ता है और इसलिए ज्यादातर महिलाओं पर दिन ढलने से पहले ही रसोई का काम खत्म करने का भी दबाव रहता है। घरों में रोशनी नहीं, बिजली कनेक्शन नहीं, तो इसका सीधा असर रास्तों की रोशनी पर भी पड़ता है। अंधेरे में घर से बाहर निकलना और मुश्किल हो जाता है। विशेषकर महिलाएं तो जैसे घर में ही बंद कर रही है, उनको गुजारा करना पड़ता है। बिना बिजली के जिंदगी कैसी होती है, ये समझना हमारे आपके उस व्यक्ति के लिए जरूरी है जिसके पास बिजली का कनेक्शन है। बिना बिजली वाले इन घरों में जब बिजली का कनेक्शन पहुंचेगा तभी उनका भाग्य चमकेगा, तभी उनके लिए सौभाग्य होगा। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना यानी कि सौभाग्य योजना के तहत सरकार देश के हर ऐसे घर, चाहे वो गांव में हो या शहर में हो या झुग्गी झोपड़ी में हो, दूर दराज वाले इलाके में हो, उस घर को बिजली कनेक्शन से जोड़ने का आज हम संकल्प करके आगे बढ़ते हैं। किसी गरीब से बिजली कनेक्शन के लिए किसी भी तरह का शुल्क नहीं लिया जाएगा। सरकार गरीब के घर पर आकर बिजली कनेक्शन देगी। जिस बिजली कनेक्शन के लिए गरीब को गांव के मुखिया के घर पर सरकारी दफ्तरों में चक्कर लगाने पड़ते थे, उस गरीब को घर जाकर ये सरकार खुद बिजली कनेक्शन देगी। बिना एक भी रुपया लिए बिजली कनेक्शन दिया जाएगा। देश के हर गरीब के घर में बिजली कनेक्शन पहुंचाने के लिए 16,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्च आएगा। 16,000 करोड़ रुपया का ये जिम्मा उन परिवारों की जिंदगी में एक नई रोशनी लाने के लिए है। हमने तय किया है कि इसका बोझ किसी गरीब पर नहीं डाला जाएगा। इस सरकार ने गरीब को यह सौभाग्य देने का संकल्प किया है गरीब को सौभाग्य का संकल्प हम सिद्ध करके ही रहेंगे, क्योंकि मेरा आदर्श संकल्प करें लेकिन सिद्ध भी करें। साथियों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने कहा था, आर्थिक योजनाओं तथा आर्थिक प्रगति का माप समाज में ऊपर की सीढ़ी पर पहुंचे हुए व्यक्ति नहीं, बल्कि सबसे नीचे के स्तर पर विद्यमान व्यक्ति से ही होगा। यानी सरकार की योजनाओं की परख, उनकी पड़ताल इसी आधार पर होनी चाहिए कि उससे गरीब का कितना लाभ होता है। आज मुझे खुशी है कि पंडित दीनदयाल जी के जन्म जयंती पर देश के करोड़ों गरीब परिवारों के सपनों को पूरा करने वाली इतनी बड़ी योजना की शुरुआत हो रही है। घर में बिजली ना होने पर गरीबों और विशेषकर महिलाओं और बच्चों की जिस तरह की दिक्कत आती है, उसे समझते हुए ही सरकार ने ऐसे 18,000 गांवों तक बिजली पहुंचाने की ठानी थी, जहां आजादी के इतने वर्षों के बाद भी बिजली नहीं पहुंची थी। मैंने लाल किले से 1000 दिन में ये काम पूरा करने के लिए वादा किया था। इन 18,000 गांवों में से अब 3,000 से भी कम गांव ही ऐसे बचे हैं जहां बिजली पहुंचाई जानी बाकी है। इस ग्राफ से आप देख सकते हैं कि इन गांवों में भी तन तय समय के भीतर भीतर हम बिजली पहुंचा देंगे और पहुंच जाएगी। भाइयों और बहनों, मुझे याद है जब मैंने पहली मीटिंग की ऊर्जा विभाग के प्रधानमंत्री बनने के बाद, और मैंने जब जानकारी मांगी तो डिपार्टमेंट ने मुझे कहा था कि साहब ये काम करने में 7 साल लगेगा। मैंने सुन लिया, मैंने कहा कम नहीं हो सकता, वो बिल्कुल उनके दिमाग में था नहीं होगा। मैंने लाल किले से बोल दिया मैं 1000 दिन में कर दूंगा। और अफसरों का ऐसा है कि अगर आप उनको हिम्मत से आवाहन करें तो वो पूरा भी कर देते हैं। और आज मैं देख रहा हूं उन्होंने कर दिया। भाइयों और बहनों, न्यू इंडिया में हर गांव तक ही बिजली नहीं पहुंचेगी, बल्कि न्यू इंडिया के हर घर में बिजली कनेक्शन भी होगा। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना यानी सौभाग्य की शुरुआत होना सरकार की इच्छा शक्ति और देश में ऊर्जा क्रांति के लिए किया जा रहे उपायों का भी एक जीता जागता सबूत है, प्रतीक है। बिना बिजली संकट दूर किए बिना, व्यवस्थाओं में सुधार किए बिना, पुराने सिस्टम का आधुनिकीकरण किए इस तरह की योजना की शुरुआत नहीं की जा सकती। पुरानी ढर्रे से काम नहीं होते।
पुरानी परंपराओं से नहीं हो सकता है। एक आमूलचूल परिवर्तन करके नए इशारे से चलना पड़ता है, नई दिशा, नई गति पकड़नी पड़ती है। ये योजना पिछले तीन वर्षों में किए गए केंद्र सरकारों के प्रयासों की भी एक प्रतीक है। देश के लोग वो दिन नहीं भूल सकते जब टीवी चैनलों पर बड़ी बड़ी breaking news आया करती थी। वो breaking news से तो आप परिचित हैं, उसमें आगे इतना ही लिखने की जरूरत है, भारत breaking news. उस समय समाचार आया करता था, कोयला घरों में एक दिन कोयला बचा नहीं है, दो दिन का कोयला बचा है। बिजली संकट का बहुत दौर था जब ग्रिड फेल हो जाया करते थे, राज्य के राज अंधेरे में डूबे जाते थे। और ये मैं कई दशक पहले की बात नहीं कर रहा, ये सब मैं कुछ ही दशक यानी पिछले दशक की बात कर रहा हूं। पिछली सरकार में दौरान ही ये सब हुआ था। अब याद करिए कितने दिन हुए कि आपने कभी ऐसी breaking news देखी क्या कि कोयला नहीं है, बिजली घरों में कोयला नहीं है? नहीं देखी। साथियों, देश बिजली संकट को पीछे छोड़कर अब बिजली सरप्लस हो रहा है। और ये सब कुछ एक बड़ी रणनीति के तहत नहीं, नई अप्रोच के साथ, नई नीतियों के साथ, मल्टी डायमेंशनल डायमेंशनल स्टेप उठाने से हुआ है। देश की बिजली व्यवस्था सुधारने के लिए चार अलग अलग चरणों पर एक साथ काम किया गया। प्रोडक्शन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन और कनेक्शन। अगर प्रोडक्शन नहीं होगा, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मजबूत नहीं होगा, तो कनेक्शन की चाहे जितनी बातें कर लें, घर घर बिजली नहीं जा सकती थी। इसलिए सरकार बनने के बाद सबसे पहले प्रोडक्शन बढ़ाने पर जोर दिया गया। सौर ऊर्जा, पानी से बनने वाली ऊर्जा, हाइड्रो, कोयले से बनने वाली बिजली और न्यूक्लियर पावर, सभी से उत्पादन बढ़ाने के लिए चौतरफा काम शुरू हुआ। साथियों, वर्ष 2015 में हमने कोयला खदानों के लिए एक अधि, एक नया अधिनियम लागू किया था, जिसके तहत पहली बार कोयला खदानों का रिवर्स ई ऑक्शन हुआ है।
साल 2009 से 2014 तक पांच सालों में कोयले का उत्पादन सिर्फ 34 मिलियन टन बढ़ा था। वह पिछले तीन वर्षों में हमने 93 मिलियन टन उत्पादन बढ़ाकर 659 मिलियन टन प्रति वर्ष कर दिया है। मुझे आपको बताते हुए खुशी है कि इस सरकार के तीन वर्षों में ही पीएसयू द्वारा कोयले के उत्पादन में हुई वृद्धि पिछली सरकार के पांच वर्षों के कार्यकाल में हुई वृद्धि की तुलना में डेढ़ गुना से ज्यादा है, अधिक है। जिन्हें खदान नहीं कोयला चाहिए, उनके लिए चार महीने पहले सरकार ने शक्ति नाम से एक नई कोयला आवंटन नीति भी लागू की है। इसके तहत बिजली पैदा करने वाले थर्मल प्लांटों को कोयले का आवंटन पारदर्शी तरीके से नीलामी द्वारा किया जाएगा। पिछले साल फरवरी में सरकार कोल लिंकेज के दोबारा आवंटन के लिए भी पारदर्शी नीलामी नीति को जारी कर चुकी है। दूसरा, साथियों, जिस कोयले की नीलामी में करोड़ों का घोटाला हुआ था, उसी कोयले की नीलामी की एक पारदर्शी और आधुनिक व्यवस्था इस सरकार ने देश को दी है। ये इस सरकार की नीतियों का भी और नीयत का भी परिचायक है। ये सरकार बिजली के क्षेत्र से सुलभ, सस्ती, स्वच्छ, सुनियोजित, सुनिश्चित एवं सुरक्षित बिजली उपलब्ध कराने के छह मूलभूत सिद्धांतों पर काम कर रही है। तीसरी बात है, पिछले तीन वर्षों में सरकार के प्रयासों से पहली बार इंस्टॉल पावर कैपेसिटी में 60,000 साठ हजार मेगावाट की वृद्धि हुई है, जो लक्ष्य से 12 परसेंट अधिक है। चौथा, साथियों, भारत की ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करते समय हमने ये भी संकल्प लिया था कि ये काम क्लीन एनर्जी को प्राथमिकता देते हुए किया जाएगा। इसलिए ही सरकार ने 2022 तक 175 गीगावाट क्लीन एनर्जी के उत्पादन का लक्ष्य रखा था, यानी ऐसी बिजली जो सोलार, विंड और हाइड्रो से बने। पांचवा, इस लक्ष्य पर चलते हुए पिछले तीन वर्षों में भारत में रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी को लगभग दो गुना कर दिया गया है और इसमें सत्ताईस हजार मेगावाट से ज्यादा क्षमता की वृद्धि की गई है।
इसी अवधि में सौर ऊर्जा की क्षमता लगभग पांच गुना बढ़ाई गई है। और छठी बार है, रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में कंपटीशन को बढ़ावा देकर सरकार ने यह भी सुनिश्चित किया है कि वो देश के आम नागरिकों के लिए किफायत भी रहेगी। रिन्यूएबल एनर्जी की लागत में कमी लगातार ध्यान दिया जा रहा है। इसी वजह से साल 2016-17 में हमें सौर ऊर्जा सिर्फ दो रुपया चवालीस पैसे और पवन ऊर्जा सिर्फ तीन रुपये बयालीस पैसे के मिनिमम टैरिफ पर मिली है। मुझे याद है, मैं जब गुजरात में था, मैं सोलार एनर्जी के लिए चला, उस समय भारत सरकार 19 रुपया देने के लिए तैयार थी। तब मैंने वहां 13 रुपया की पॉलिसी बनाई थी। And Gujarat was the first state जिसने हिंदुस्तान में सोलार एनर्जी की पॉलिसी बनाई थी। और तब हमारे लोग घबरा गए थे कि अब भारत सरकार के 19 रुपये मिलने वाले हैं, आपके 13 है, तो कौन आएगा यहां। मैंने कहा मैं कोई ज्यादा नहीं दूंगा, मैं यहीं पर अटकूंगा और मुझे विश्वास है कि वो एक दिन दूर नहीं होगा जब थर्मल और सोलार इक्वल हो जाएंगे। ये मैंने उस समय भाषण किया था। मैं, मैं डिगा नहीं। और मजा ये हुआ कि लोग 19 वाली योजना में नहीं गए, 13 की योजना में आए, क्योंकि इकोसिस्टम मैंने से मैनेज किया था और वो उस समय देश का सबसे बड़ा सोलार पार्क वहां बना था। आज देश सोलार योजना में दो ढाई रुपये बिजली ले आया है। और इसलिए साथियों, सरकार ने बिजली ट्रांसमिशन के क्षेत्र में भी इन्वेस्टमेंट काफी बढ़ाया है, जिसकी वजह से देश के ट्रांसमिशन नेटवर्क में बहुत तेजी से वृद्धि हुई है। पिछले तीन सालों में डेढ़ लाख करोड़ रुपए से अधिक के प्रोजेक्ट पर काम किया गया है। ये पिछली सरकार के आखिरी तीन वर्षों की तुलना में 83% अधिक है। आप कल्पना कर सकते हैं, ये एक एक चीज आपको बताती है काम कैसे होता है। इस सरकार में लक्ष्य से 12% से ज्यादा ट्रांसमिशन लाइन लगाई गई है। इसके कारण न केवल आज देश को सुरक्षित और संतुलित ग्रिड उपलब्ध हुआ है, बल्कि हम अब तेजी के साथ one nation one grid one price के लक्ष्य की ओर आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, बरसों तक देश के पावर सेक्टर की उपेक्षा किए जाने की वजह से इस सेक्टर की बहुत बड़ी कमजोरी बन गया था पावर डिस्ट्रीब्यूशन।
इस वजह से जितनी बिजली देश में पैदा हो रही थी उतनी बिजली लोगों को मिल नहीं रही थी। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां भी हर अतिरिक्त यूनिट पर आर्थिक नुकसान उठा रही थी। इस कमजोर कड़ी को तोड़ने के लिए, पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मजबूत करने के लिए 2015 में सरकार ने उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना यानी उदय की शुरुआत की थी। उदय योजना का मकसद बिजली डिस्ट्रीब्यूशन के काम में लगी कंपनियों में बेहतर ऑपरेशनल और फाइनेंशियल मैनेजमेंट की स्थापना करना था। जब कंपनियों में स्थायित्व होगा, वो व्यावसायिक रूप से मजबूत होगी, तभी डिस्ट्रीब्यूशन पर भी ध्यान दे पाएगी। आज तीन वर्षों के लगातार प्रयास की वजह से बिजली डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों की सेहत में सुधार आता दिख रहा है। इसी का नतीजा है कि डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों ने अगस्त 2017 में तक लगभग 23,500 करोड़ रुपए की राशि बचाई है, जो उन्हें ब्याज के तौर पर देनी पड़ती थी। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार की स्थिति बनी। उदय के एक ही वर्ष में, साल 2016 में, 2016 के मुकाबले में डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों का सालाना नुकसान वर्ष 2017 में लगभग 42, 42% कम हुआ है। उदय योजना विकास के लिए कॉम्पिटिटिव कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का भी शानदार उदाहरण के रूप में आप उसे देख सकते हैं। साथियों, ये सरकार गांवों और शहरों में बिजली के डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को मजबूत करने के लिए भी दो बड़ी योजनाओं पर काम कर रही है। गांवों में दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना चल रही है और शहरों में इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम यानी आईपीडीएस। इन दोनों योजनाओं से जुड़ी 69,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की परियोजनाओं को मंजूरी दी जा चुकी है। इन योजनाओं पर तेजी से काम हो रहा है। केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को भी पिछले तीन सालों में बिजली के वितरण क्षेत्र की योजनाओं के तहत लगभग बाईस हजार करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई है। ये राशि पिछली सरकार के आखिरी तीन वर्षों में उपलब्ध कराई गई राशि से दो गुना से भी ज्यादा है। भाइयों और बहनों, देश भर में पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में केंद्र सरकार ने जो फैसले लिए हैं, जो नीतियां बनाई हैं, उसका सीधा असर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर भी पड़ा है।
पावर सेक्टर में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के कारण के मामले में भारत साल में 2015 में 19वें स्थान, 99 स्थान पर था, निन्यानवे पर, जबकि अब उसकी रैंकिंग 26 हो गई है। आप कल्पना करिए कहां 99 और कहां 26। इतना बड़ा उछाल इस सेक्टर को सुधारने में लगे लोगों के लिए एक बहुत ही गौरव की बात है। पावर सेक्टर में भारत के कार्यों पर एक और अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी की तरफ से पॉइंट किया गया है। अमेरिका की स्पेस, स्पेस एजेंसी नासा ने पिछले साल रात में अंतरिक्ष से भारत का एक चित्र लिया था। इस चित्र में भारत जगमगा रहा था। आप इस चित्र में देख सकते हैं। एक चित्र 2012 का है जिसमें अंधेरा नजर आता है, और दूसरा पावर सेक्टर की अलग कहानी दिखाता है जो 2014-15 में लिया गया है, 16 का है, 2016 का ही चित्र है। साथियों, ये सरकार पावर सेक्टर को मजबूत करने के साथ ही इस बात पर भी जोर दे रही है कि पावर की डिमांड कम करने वाले आधुनिक तरीकों को अपनाया जाए। ये आधुनिक तरीके बिजली तो बचाते ही हैं, लोगों को बिजली का बिल भी कम करते हैं। सरकार के प्रयास की वजह से एलईडी बल्ब, और ये आंकड़ा याद रखिए, एलईडी बल्ब जो फरवरी 2014 में, मैं 2014 मई में आया हूं, फेब-, फरवरी 2014 में एलईडी बल्ब की कीमत थी 310 रुपया और आज सितंबर 2017 में उसकी कीमत है 40 रुपया। उजाला योजना के तहत अब तक देश में 26 करोड़ से ज्यादा एलईडी, एलईडी बल्ब बांटे जा चुके हैं। इससे लोगों को बिजली बिल में सालाना 13,700 करोड़ रुपए से ज्यादा की अनुमानित बचत उनके परिवारों में हुई। 13,700 करोड़ रुपया बचना, कितनी मेगावाट बिजली बची अंदाज लगा सकते हैं आप। उसको लगाने में कितनी लागत होती वो बच गई। यानी देश की इकोनॉमी को किस प्रकार से चलाया जा सकता है इसका ये उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत है। प्राइवेट सेक्टर ने भी 41 करोड़ से ज्यादा एलईडी बल्बों का वितरण किया है।
इसके अलावा सरकार द्वारा बिजली बचाने वाले लगभग 13 लाख पंखे और 33 लाख से ज्यादा ट्यूबलाइटों का भी वितरण किया गया है। विश्व के सबसे बड़े कार्यक्रम के तहत तैंतीस लाख साठ हजार से ज्यादा एलईडी स्ट्रीट लाइटें भी अब लग चुकी हैं। साथियों, पारदर्शिता और जवाबदेही इस सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। देश के आम नागरिक, देश का गरीब, देश का हर उपभोक्ता हमारे लिए सर्वोपरि है। उनसे हर स्तर पर सुझाव लेना और उन्हें कार्यों की जानकारी देना, दोनों को ही लेकर सरकार बहुत गंभीर है। Mobile app, web portal, dashboard के जरिए योजनाओं की प्रगति को लोगों तक पहुंचाया जा रहा है, लोगों से सुझाव भी लिए जा रहे हैं। साथियों, हमारी अर्थव्यवस्था के विस्तार को देखते हुए ये भी स्वाभाविक है कि आने वाले वर्षों में हमारी एनर्जी डिमांड और बढ़ने जा रही है। ऐसे में हमें एक बैलेंस बनाकर चलना पड़ेगा। देश की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने में हाइड्रोकार्बन्स की भी एक बहुत बड़ी भूमिका है। अभी देश की ऊर्जा जरूरत मुख्यतः कोयले से पूरी होती है। आने वाले दिनों में इसे हमें गैस और साथ-साथ रिन्यूएबल एनर्जी से भी संतुलित करना पड़ेगा। कार्बन रिलेटेड रिलेटेड एमिशंस को कम करना हमारे सांस्कृतिक विरासत का हिस्सा है, हमारी परंपरा का हिस्सा है और दुनिया को हमने कॉप 21 में सार्वजनिक रूप से कमिटमेंट देकर के हम इस मूवमेंट में जुड़े हैं। न्यू इंडिया में हमें एक ऐसे एनर्जी फ्रेमवर्क की आवश्यकता है जो इक्विटी, एफिशिएंसी एंड सस्टेनेबिलिटी के सिद्धांत पर चले। ये इस बात पर निर्भर करेगा कि हम घरेलू सप्लाई को कितना बढ़ा पाते हैं और आयात पर अपनी निर्भरता कितनी कम पर कर पाते हैं। अगर 2022 तक हम तेल आयात में 10 प्रतिशत की कटौती कर सकें तो ये सिर्फ उद्योगों को ही नहीं, देश की अर्थव्यवस्था को भी मजबूती देगा। पिछले 10 वर्षों में क्रूड इंपोर्ट्स पर हमने लगभग एक ट्रिलियन डॉलर खर्च किया है। यह हमारे आम बजट से भी करीब करीब तीन गुना ज्यादा है। आप अंदाज लगा सकते हैं कि तेल आयात की कटौती करके जो राशि बचेगी वो जब देश के ग्रामीण इलाकों में हमारे मध्यम वर्गीय परिवारों के लिए विकास की योजनाओं पर खर्च होगी तो कितना ज्यादा सामाजिक और आर्थिक विकास होगा। साथियों, पिछले तीन वर्षों में ऑयल और गैस सेक्टर में सुधार करते हुए कई बड़े कंज्यूमर सेंट्रिक इनिशिएटिव लिए गए हैं, जैसे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, एलपीजी सब्सिडी को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम से जोड़ना, पाइप नेचुरल गैस सप्लाई और सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क का विस्तार करना, एलपीजी एलपीजी कवरेज बढ़ाना। इसके अलावा पॉलिसी स्तर पर भी कई बड़े फैसले किए गए हैं, जैसे लिक्विड फ्यूल्स की कीमत को डीरेगुलेट करना, गैस प्राइसिंग के लिए नई नीतियां बनाना, घरेलू उत्पादन बढ़ाने के लिए नए उपाय खोजना, हेल्प यानी हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन और लाइसेंसिंग पॉलिसी बनाना, डीएसएफ यानी डिस्कवर्ड स्मॉल फील्ड की नीलामी के लिए पॉलिसी का गठन करना, फर्टिलाइजर सेक्टर में गैस पुलिंग करना। भाइयों और बहनों, सरकार पर्यावरण की रक्षा को लेकर पूरी तरह संवेदनशील है। इसी को ध्यान में रखते हुए व्यापक स्तर पर पेट्रोल में इथेनॉल ब्लेंडिंग, बायोडीजल से जुड़ी योजनाएं, एलएनजी टर्मिनलों के विकास के कार्यक्रम की भी शुरुआत की गई है। भविष्य में देश की ऊर्जा जरूरतों को सुरक्षित करने के लिए तेल का उत्पादन करने वाले बड़े देशों के साथ संबंधों को मजबूत किया जा रहा है। इसी कड़ी में भारत रूस एनर्जी ब्रिज का गठन किया गया है। पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मंत्रालय की तरफ से विदेश में ऐसे कई समझौते किए गए हैं जो भविष्य में हमारे हितों को ध्यान में रखेंगे। सरकार के वर्क कल्चर में बदलाव से पूरा एनर्जी सेक्टर आज मजबूत हो रहा है और एनर्जी सेक्टर के मजबूत होने से देश को भी एक नया वर्क कल्चर मिलेगा। देश के दूरदराज वाले इलाकों में रहने वालों की जिंदगी में जब रोशनी पहुंचेगी, गैस पहुंचेगी, तो उनके जीने का तरीका, काम करने का तरीका भी बदल जाएगा। मुझे उम्मीद है कि उज्ज्वला योजना की तरह ही सौभाग्य योजना भी विशेषकर नारी शक्ति की जिंदगी में सुरक्षा और सेहत के नए भाग्य का उदय करेगी। इससे हमारे समाज का एक बड़ा असंतुलन भी खत्म होगा। गरीबों की जिंदगी बदलने के लिए, उनकी जिंदगी से अंधेरा दूर करने के लिए, न्यू इंडिया के लिए उठाए गए इस कदम के लिए मैं देश को फिर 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 से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। अभी धर्मेंद्र जी अपने भाषण में बता रहे थे, कि ओएनजीसी ने स्टार्टअप्स के लिए 100 करोड़ रुपया की योजना बनाई है। मैं आज एक चुनौती का काम आपसे करना चाहता हूं और मुझे विश्वास है आप लोग कर देंगे। देखिए, इलेक्ट्रिक कार दुनिया अब उस पर चल पड़ी है, क्योंकि वो भी एनर्जी से जुड़ा हुआ सब्जेक्ट है जो इलेक्ट्रिक कार की तरफ ले जा रहा है। इलेक्ट्रिक कार से जो मुसीबतें कम होगी और जितना लाभ होगा मैं समझ सकता हूं, लेकिन एक क्षेत्र ऐसा है जो शायद बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन ला सकता है और मैं चाहूंगा कि ओएनजीसी इस इनिशिएटिव को उठाएं, देश के युवाओं को आह्वान करें।